ताली से लेकर थाली तक, पकौड़ों से लेकर वोकल फॉर लोकल तक, मोर नचाते मोदी जी बड़े अच्छे लगते हैं। देसी नस्ल का कुत्ता पालने को मोदी जी कहते हैं, लेकिन फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की गलतफहमी ना पालिएगा। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Go Narad. देश में विकास की ऐसी लंका लगी है जैसी मन की बात में डिसलाइक की। सरकार ने तो इसे एक्ट ऑफ़ गॉड बताया है मतलब भगवान की मर्ज़ी। बेरोजगारी चरम सीमा पर है। फेसबुक से लेकर ट्विटर तक लोग अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन सरकार हमारी मौन है। और इसमें हमारे न्यूज़ चैनल्स वाले भी गजब काम कर रहे हैं। मुद्दे की बात छोड़ दें तो सब बढ़िया कर रहे हैं। मीडिया कुछ भी कहता रहे, हमारी सरकार के कानों तक जू नहीं रेंगती। बेरोजगारों की आवाज़ सरकार के कानों तक कब जाएगी? लाखों लोगों को लात मारकर नौकरी से निकाल दिया जाता है और जिनका व्यवसाय था वो भी चौपट हो गया। ये लोग अपने परिवारों को कैसे पालेंगे? छात्रों की परीक्षाओं का भी गजब हाल है। पहले तो स्कूल से लेकर कोचिंग तक कर्ज लेकर पढ़ाई करते हैं, फिर किसी भी नौकरी की वैकेंसी सुनकर उस पर टूट पड़ते हैं और इल्ज़ाम इतना भर कि सरकार रिज़ल्ट नहीं देती, फिर नौकरी की तो दूर की बात है। एसएससी की 2018 की वैकेंसीज पूरी नहीं हुई हैं। रेलवे वालों का पता ही नहीं है कि एग्ज़ाम होगा या होगा भी नहीं। जो बच्चे चाहते हैं उनका रिज़ल्ट आए, एग्ज़ाम हो, उनका हो नहीं रहा है। और जो covid 19 में अपने बचाव के लिए एग्ज़ाम नहीं देना चाहते, उन्हें जबरन देना पड़ रहा है। जी हाँ, तात्पर्य इंजीनियरिंग और मेडिकल एंट्रेंस एग्ज़ाम से ही है। मेरी आँखों में उस वक्त आँसू आ जाते हैं जब किसी पिता की रोजी रोटी छिन चुकी हो और वह अपने बच्चों को भूखा रखने पर मजबूर हो। आगरा में गरीब बेरोजगार मजदूर की बच्ची ने अपनी आँखें हमेशा के लिए बंद कर ली। उसकी मौत बीमारी और भूख के कारण हुई। अरे लानत है ऐसी सरकार और उसकी व्यवस्था पर जो बच्चों को दो जून की रोटी मुहैया न करा सके। एक तरफ़ तो भारत ग्लोबल हंगर इंडेक्स में पचपनवें स्थान पर है और दूसरी तरफ़ भारतीय खाद्य निगम एफसीआई के गोदामों में पिछले छह वर्षों में लगभग बासठ हज़ार टन, जी हाँ बासठ हज़ार टन खाद्यान्न सड़ चुका है। मुख्य रूप से चावल और गेहूँ को नुकसान पहुँचा है। राज्यों की सूची में महाराष्ट्र सबसे ऊपर है। हर साल करोड़ों रुपए इस क्षय को रोकने के नाम पर खर्च कर दिए जाते हैं और फिर उस खराब अन्न को ठिकाने लगाने के नाम पर और पैसा खर्च किया जाता है, या यूँ कहिए कि पैसा पानी में बहा दिया जाता है। मन की बात में मोदी जी देसी नस्ल का कुत्ता पालने की बात करते हैं तो कोई गौमूत्र और गोबर से कोरोना ठीक करने का उपाय बता रहा है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो भारत में बेरोजगारी के खिलाफ आंदोलन शुरू होगा और जो कुर्सी पर कूल्हे टिकाए बैठे हैं उन्हें धराशायी होने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा।
मजबूरी में हम सब मजदूरी करते हैं। घर बार छोड़ करके शहरों में भटकते हैं। हो।